तो गाइस iOS 17.6.1 का अपडेट यहाँ पे आ चुका है। अगर मैं साइज़ की बात करूँ तो साइज़ यहाँ पे देख सकते हो 331 MB का है और ये डिफरेंट हो सकता है आपके मोबाइल्स में, आपको कम दिखेगा, आपको 500 MB भी दिख सकता है, ज़्यादा दिख सकता है। तो डिपेंड करता है मॉडल्स के ऊपर, आपके पास कौन सा मॉडल का आईफोन है और प्रीवियस सॉफ्टवेयर वर्जन पर आप कौन से अपडेटेड हो, ठीक है। तो इस चीज़ की आपको कोई भी टेंशन नहीं लेनी है। तो अब बात कर लेते हैं इस अपडेट में हमें क्या चेंजेस मिला है। तो देख सकते हो क्लियरली एप्पल ने यहाँ पे मेंशन किया है, एडवांस डेटा प्रोटेक्शन का इस्तेमाल करते हो तो उसमें क्या होता था कि लोग उसे इनेबल और डिसेबल नहीं कर पाते थे, तो इसी के रिगार्डिंग इस अपडेट को निकाला गया है। आफ्टर this update आप उसे इनेबल कर पाओगे। बस अब ये एडवांस डेटा प्रोटेक्शन होता है क्या, चलिए बताता हूँ। तो आपको सेटिंग पे आ जाना है, जहाँ पे आपका नाम दिखाई देता है टॉप पे, आपको उस पर क्लिक कर देना है। नीचे स्क्रॉल करने पे आपको दिखाई देगा आईक्लाउड, आपको आईक्लाउड पे क्लिक करना है और यहाँ पे सबसे नीचे चले जाना है और यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे लिखा है एडवांस डेटा प्रोटेक्शन, इस पर क्लिक करना है। और अगर मान लीजिए कि इसी में आपको डेटा प्रोटेक्शन ऑन करने का ऑप्शन नहीं आ रहा था, सो आफ्टर this update वो चीज़ें यहाँ पे हो जाएगी। अब क्वेश्चन ये आता है कि किसको ये अपडेट करना चाहिए। एडवांस डेटा प्रोटेक्शन का इस्तेमाल ज़्यादा करते हो, आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो यस, आप डेफिनेटली इस अपडेट को कीजिए। अगर आप नहीं करते हो, आपको पता भी नहीं क्या चीज़ें होता है, तो मैं बोलूँगा कि इसको स्किप कर दीजिए। इसमें कोई भी ज़्यादा चेंजेस देखने को हमें नहीं मिला है। छोटे छोटे बग्स फिक्स किए गए जो कि मेरे हिसाब से उतना कोई ज़्यादा है नहीं। तो गाइस इस अपडेट में अगर आगे चल के कुछ होता है चेंजेस तो मैं आपको डेफिनेटली वीडियो बना दूंगा। फिलहाल के लिए आप इसे स्किप कर सकते हो। वीडियो अच्छा तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए चैनल को।